समय के अनुसार जिस तरीके से पैसे की जो value है वो change हो रही है रूपिय की जो value change हो रही है क्या उसी अनुसार से हमारी income level change हो रही है कि नहीं हो रही है और यही 1960 में, यानि कि 20 साल के बाद यह value बरके हो गई 100 रूपिय और जिस तरीके से समय बदलता गया, 1980 में यह हो गई 1000 रूपिय 2000 के टाइम पे यह हो गया 10,000 रूपिय मतलब कि 2000 के टाइम पे अगर कोई 10,000 रूपिय महने का कमाता था तो उसका घड चल जाता था, जीवी का चल जाता था और वही अभी 2020, जिस सदी में हम लोगों ने, जिस ताइम में हम लोगों ने इंटर किया है वो ताइम है 2020 का और वो value बरके हो गई है 1,000 रूपिय तो समय के नुसार से इस तरीके से जो पैसे है, जो रूपिय की value है इस तरीके से बदली है और उसी ताइम पे 1940 के अगर बात करूँ, 1940 में कोई एक आदमी था जो कि 4 रूपिय महने का कमाता था वहीं पे एक आदमी 10 रुपिय महने का कमाता था और वहीं पे एक आदमी 40 रुपिय महने का कमाता था और इस तरीके से जिस तरीके से समय बतला ये वैलू जो चेंज होती गई 1960 में 40 रुपिय कमाता था कोई 100 रुपिय कमाता था कोई 400 रुपिय महने कमाता था और 1980 में कोई 400 रुपिया, कोई 1000 रुपिया और कोई 4000 रुपिया महना कमाता था और 2000 के टाइम पे कोई 4000 रुपिया महना कमाता था और कोई 10,000 और कोई 40,000 रुपिया और इसी पैसे की वैलूप पे इस जिस तरीके से income है लोगों की उसी के accordingly हम society को तीन पार्ट में बाठ देते मतलब कि वह लोर क्लास में हैं और कोई 2000 के טाइम पे 10 तीन कटेग्री में बाद देते हैं lower class, middle class और high class तो सोचे 2020 में जिसमें हम लोग आ चुके हैं जिस समय में 40,000 रुपया महने कमाने वाले तो lower class में आ गया और middle class वालों के जो value हो गई हो वो एक लाख रुपय हो गई है और 4,000,000 रुपया लोगों को चाहिए high class में maintain करने के लिए 2020 के बाद के बाद कर रही हो मतलब 2020 से 2040 के बाद कर रही हो तो कुछ लोग बोलते हैं नहीं ऐसा थोड़ी नहुआ है इतनी value थोड़ी ने change हुई है तो चलिए ठीक है थोड़ा सा इस value को मैं और change कर देती हूँ एक लाख नहीं हुआ है लेकिन ये 85,000 तो हो ही गया है ये 30,000 तो हो ही गया है और high class में खुद को maintain करने के लिए 3,000,000 रुपय की जोरत होती है आज कराएं पर अब इस value को अराम से देखते हैं और समझते हैं कि क्या है ये आज middle class में लोगों को maintain करने के लिए लोगों को survive करने के लिए middle class में 85,000 रुपय मेहने के चाहिए और हिंदुस्तान में अगर देखा जाए तो एक rate की नौकरी करने वालों की जो income होती है वो क्या होती है मंतली 80, 90, 1,5 लाक यही तो होती है मतलब कि समय इस तरीके से बदला है कि हिंदुस्तान में एक rate की नौकरी करने वाले लोग भी आज middle class में आ गये हैं और आने वाले काई में क्या होगा पता नहीं और यही करवी सचाई है कि जिस तरीके से समय के अनुसार जो पैसे की value बदल रही है उस अनुसार से हमारी income नहीं बदल रही है और यही सबसे बड़ी करवी सचाई है कि आने वाले टाइम में लोगों को middle class में रहने के लिए middle class में survive करने के लिए भी struggle करना परेगा जिस तरीके से महंगाई बढ़ रही है जिस तरीके से inflation rate जो है वो बढ़ता है तो कुछ लोग बोलते हैं नहीं लोगों का income भी तो बढ़ता है तो मैं ठीक है लोगों की income का जो rate है वो क्या है बढ़ने का वो होता है 3% अगर कोई अच्छी से अच्छी job भी करते है तो उनकी जो income बढ़ने का rate होता है वो 3% होता है और लेकिन जब हमारी महंगाई है वो 6% से बढ़ रही है यानि कि जो income है वो बढ़ने का rate मैनस 3% हो गया है हमें लगता है कि हमारी income बढ़ी है पर पैसे की value के अनुसार से वो income बढ़ी नहीं होती है वो घर्टी होती है वो growth जो है वो negative में जाता है तो मुझसे ये question पूछा गया था और पूछा गया था कि मधू जिस तरीके से समय के अनुसार ये जो पैसे की value है वो बढ़ रही है क्या उस अनुसार से तुम्हारी income बढ़ी की नहीं तो मेरा answer था नहीं अगर मैं अच्छे सचे जॉब में भी जाती हूँ तो जिस तरीके से पैसे की value बढ़ रही है उस तरीके से मेरी income नहीं बढ़ सकती है और ये तो मैं 2020 तक की से बात कर रही हूँ अगर उसके बात की ब प्रवाने वाले लोग लोग लोगर क्लास में चले जाएंगे और उस ताइम पे 2040-2050 के ताइम पे लोगों को 10 लाख रुपया मैना चाहिए होगा मिल्डर क्लास में सरवाइब करने के लिए और मिल्डर क्लास का सिंपल साडिपनेशन यहीं है वो ठीक ठाक खापते हैं ठ के पास ना समय होता है और नहीं पैसा होता है यह कर भी सचाई है मैं सब का सम्मान करती हूं लेकिन जो पैसे की जो बाते हैं जो डेटा है उसके लिए बात करती हूं कि क्या हो रहा है जिनके पास ना ठीक से टाइम होता है ना ठीक से मनी होता है ना ठीक से पैसा होता है वो अ उनके पास इतना पैसा नहीं होता है कि वो अपने बच्चों को वो अपने परिवार वाले को हाई फैसलिटी दे पाए और उनके पास इतना समय भी नहीं होता है कि वो कहीं बाहर घूमने जा सके एक दो मैने की वेकेशन पे जा सके तो अपने पूरे के पूरे समय को दे देते है फिर भी उतना परियाप्त पैसा वो नहीं कमा सकते हैं तो हम भाग तो रहे हैं हम इस रेस में भाग तो रहे हैं हम दौर तो लगा रहे हैं हम भाग रहे हैं हम दौर लगा रहे हैं पर हमारा जो लक्ष है वो काफी दूर है क्या हम उस लक्ष तक पहुंच पाएंगे कि नह पूरा नहीं हो पाएगा मैं भागती रह जाओंगी पर उस लक्ष पर नहीं पहुँच वाँगे तो आप से में इस अवाल पूसना चाहती हूँ क्या जिस तरीके से समय के अनुसार कि यह जो भैलू है झाल झाल